Hello everyone, आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel E Learn ITI में। आज का जो हमारा क्लास है welder theory MCQ के बारे में, जिसमें हम आपको क्वेश्चन सॉल्व करके देंगे और इसके पीडीएफ का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज का जो हमारा क्लास है welder theory MCQ के बारे में। तो पहला क्वेश्चन है, why are carbon and manganese added to plain thermite mixture of mixture on rail welding. Rail welding पर सादे थर्माइट मिक्सचर मिश्रण में कार्बन और मैग्नीज क्यों मिलाया जाता है, जो क्वेश्चन में पूछा है। तो इसके लिए पहला ऑप्शन है टू गेट गुड फ्यूजन, मतलब अच्छा फ्यूजन पाने के लिए। दूसरा ऑप्शन है टू गेट हार्डनेस, मतलब कठोरता प्राप्त करने के लिए। और तीसरा ऑप्शन है टू गेट फाइन वेल्डिंग, मतलब फाइन वेल्डिंग प्राप्त करने के लिए। और चौथा ऑप्शन है टू गेट स्मूथ फिनिशिंग, मतलब स्मूथ फिनिशिंग पाने के लिए। तो जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि रेल वाइंडिंग पर सादे थर्माइट मिश्रण में कार्बन और मैग्नीज क्यों मिलाया जाता है, तो इसका जो सही आंसर है option number B, to get hardness, मतलब कठोरता प्राप्त करने के लिए। Next question, what types of weld is used on prepared hole of overlap joint. Overlap joint के जॉइंट पर छिद्रों पर किस प्रकार के वेल्ड का उपयोग किया जाता है, जो क्वेश्चन में पूछा है। तो इसके लिए पहला ऑप्शन है टैक वेल्ड, दूसरा फिलेट वेल्ड, तीसरा वैकिंग वेल्ड और चौथा ऑप्शन है प्लग और स्लॉट वेल्ड। तो जो क्वेश्चन है पूछा गया था कि ओवरलैप जॉइंट के जॉइंट को तैयार करने के लिए होल पर किस प्रकार के वेल्ड का उपयोग किया जाता है, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, प्लग और short weld, slot weld. Next question, which is the weld position of GMA. GMA मतलब gas metal arc welding if the filler metal is deposit from the upper side of the joint during welding. जो क्वेश्चन में पूछा गया है कि यदि वेल्डिंग के दौरान जोड़ के ऊपरी हिस्से से भराव धातु जमा हो जाती है तो गैस मेटल आर्क वेल्डिंग की वेल्ड स्थिति क्या होती है। तो इसके लिए पहला ऑप्शन है वर्टिकल पोजीशन, दूसरा हॉरिजॉन्टल पोजीशन, तीसरा ओवरहेड पोजीशन और चौथा ऑप्शन है डाउन हैंड पोजीशन। तो जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि यदि वेल्डिंग के दौरान जॉइंट के ऊपरी हिस्से से भराव धातु जमा हो जाती है तो गैस मेटल आर्क वेल्डिंग की वेल्ड स्थिति क्या होता है, तो इसका जो सही आंसर है option number D, down hand position. Next question, what is the types of weld position in which the weld metal is deposit under the side of the joint. Weld स्थिति किस प्रकार की होती है जिसमें वेल्ड धातु जोड़ के किनारे के नीचे जमा हो जाती है। तो इसके लिए पहला ऑप्शन है डाउन हैंड पोजीशन, दूसरा हॉरिजॉन्टल पोजीशन, तीसरा वर्टिकल पोजीशन और चौथा ऑप्शन है ओवरहेड पोजीशन। तो जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि वेल्ड स्थिति किस प्रकार की होती है जिसमें वेल्ड धातु जोड़ के किनारे के नीचे जमा हो जाती है, तो इसका जो सही आंसर है option number D, overhead position. Next question, What is the electrode inclination to the metal surface in T joint welding of 10 millimetre thickness metal by down hand position. Down hand position द्वारा 10 मिलीमीटर मोटाई वाली धातु की टी जॉइंट वेल्डिंग में धातु की सतह पर इलेक्ट्रोड का झुकाव क्या होता है, मतलब इलेक्ट्रोड का एंगल कितना होना चाहिए, जो क्वेश्चन में पूछा है। तो इसके लिए पहला ऑप्शन है 30 डिग्री, दूसरा ऑप्शन है 45 डिग्री, तीसरा ऑप्शन है 60 डिग्री और चौथा ऑप्शन है 75 डिग्री। तो जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि डाउन हैंड पोजीशन द्वारा 10 मिलीमीटर मोटाई वाली धातु की टी जॉइंट वेल्डिंग में धातु की सतह पर इलेक्ट्रोड का एंगल कितना होता है, झुकाव एंगल कितना होता है, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी 45 डिग्री। और जो भी क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं, सॉल्व करके देते हैं आपको क्लास में, इसके पूरे पीडीएफ की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाता है, जहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और इसी तरह के रेगुलर क्लास के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलते रहे। और डायरेक्टली भी हमें हमारा वेबसाइट से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, जो हमारा वेबसाइट है W W dot E learn I T I dot in, इसमें से भी आप डायरेक्टली पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Next question, what is the usual length of tack weld in T joint in G M A W flat position welding. जो क्वेश्चन में पूछा गया है कि gas metal arc welding flat position welding में टी जॉइंट में टैक वेल्डिंग की सामान्य लंबाई क्या है, तो जो क्वेश्चन है पूछा गया था, इसके लिए पहला ऑप्शन है 5 मिलीमीटर, दूसरा 10 मिलीमीटर, तीसरा ऑप्शन है 15 मिलीमीटर और चौथा ऑप्शन है 20 मिलीमीटर। तो जो क्वेश्चन है पूछा गया था कि G M A W, G M A W मतलब होता है गैस मेटल आर्क वेल्डिंग। तो gas metal arc welding flat position welding में टी जॉइंट में टैक वेल्डिंग की सामान्य लंबाई क्या होती है, तो इसका जो सही आंसर है option number B 10 millimetre. Next question, what is the purpose of fitting clear glasses on either side of coloured glass in the helmet. जो क्वेश्चन में पूछा गया है कि हेलमेट में रंगीन कांच के दोनों ओर स्पष्ट ग्लास लगाने का उद्देश्य क्या होता है, तो इसके लिए पहला ऑप्शन है प्रोटेक्ट फ्रॉम रेज, मतलब किरणों से बचाव करने के लिए। दूसरा ऑप्शन है प्रोटेक्ट फ्रॉम हीट, मतलब गर्मी से बचाव करने के लिए। तीसरा ऑप्शन है प्रोटेक्ट फ्रॉम स्पैटर्स, मतलब स्पैटर से बचाव करने के लिए। और चौथा ऑप्शन है प्रोटेक्ट फ्रॉम रेडिएशन, मतलब रेडिएशन से बचाव करने के लिए। तो जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि हेलमेट, हेलमेट में जो ग्लास लगा होता है उसके दोनों तरफ स्पष्ट जो मतलब एकदम पूरा क्लियर आर पार दिखाई देता है, ट्रांसपेरेंट ग्लास लगाने का कारण क्या है, तो इसका जो सही आंसर है option number C protect from spatters, मतलब स्पैटर से बचाव करने के लिए। Next question, how does the welder observe the welding area of the joint in electron beam welding. Electron beam, beam welding में वेल्डर जॉइंट के वेल्डिंग क्षेत्र का निरीक्षण कैसे करता है, तो इसके लिए पहला ऑप्शन है शेप ऑप्टिकल मिरर, मतलब सुरक्षित ऑप्टिकल मिरर से। दूसरा ऑप्शन है सेफ ऑप्टिकल हेलमेट। तीसरा ऑप्शन है safe optical hand screen having correct shade, मतलब सही शेड वाली सुरक्षित ऑप्टिकल हैंड स्क्रीन के द्वारा। और फिर चौथा ऑप्शन है safe optical viewing system containing optical mirror, मतलब ऑप्टिकल मिरर युक्त सुरक्षित ऑप्टिकल देखने की प्रणाली से। तो जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग में वेल्डर जॉइंट के वेल्डिंग क्षेत्र का निरीक्षण कैसे करता है, तो इसका जो सही आंसर है option number D, safe optical viewing system containing optical mirror, मतलब ऑप्टिकल मिरर युक्त सुरक्षित ऑप्टिकल वाली ग्लास से। Next question, how to protect from the toxic fumes during welding operation. Welding operation के दौरान जहरीले धुएं से कैसे बचाया जा सकता है? तो इसके लिए पहला ऑप्शन है वियर हेलमेट, हेलमेट पहनकर। दूसरा ऑप्शन है हैंड स्क्रीन का यूज करके। तीसरा ऑप्शन है लेदर एप्रन का यूज करके। और चौथा ऑप्शन है यूज रेस्पिरेटर पैड, मतलब रेस्पिरेटर पैड का प्रयोग करके। तो जो क्वेश्चन है पूछा गया था कि वेल्डिंग ऑपरेशन के दौरान जहरीले धुएं से किस तरह से बचा जा सकता है, तो इसका आंसर है option number D, use respirator pad, respirator pad का प्रयोग करके। Next question, what is the purpose of using copper coated filler wire in MIG welding. MIG welding में कॉपर कोटेड फिलर वायर का उपयोग करने का उद्देश्य क्या है? तो इसके लिए पहला ऑप्शन है टू रिमूव फॉर्म्स, मतलब धुएं को दूर करने के लिए। दूसरा ऑप्शन है टू प्रिवेंट रस्ट, मतलब जंग को रोकने के लिए। तीसरा ऑप्शन है टू प्रिवेंट एटमॉस्फेयर, मतलब एटमॉस्फेयर को रोकने के लिए। और फिर चौथा ऑप्शन है to prevent base metal reaction, मतलब बेस मेटल के प्रतिक्रिया को रोकने के लिए। तो जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि मिग वेल्डिंग में कॉपर कोटेड फिलर वायर का उपयोग करने का उद्देश्य क्या है, तो इसके आंसर है option number A, to remove fumes, मतलब धुएं को दूर करने के लिए। Next question, what is the angle of inclination of the weld torch from flat position in gas metal arc welding process. जो क्वेश्चन है पूछा गया कि gas metal arc welding process में सपाट स्थिति के लिए वेल्ड टॉर्च के एंगल, झुकाव का एंगल क्या होता है? तो इसके लिए पहला ऑप्शन है पाँच डिग्री से दस डिग्री, दूसरा ऑप्शन है दस डिग्री से पंद्रह डिग्री, तीसरा ऑप्शन है पंद्रह डिग्री से पच्चीस डिग्री और चौथा ऑप्शन है पच्चीस डिग्री से पैंतालीस पैंतीस डिग्री। तो जो क्वेश्चन है पूछा गया था कि गैस मेटल आर्क वेल्डिंग प्रक्रिया में सपाट स्थिति के लिए वेल्डिंग टॉर्च के झुकाव का एंगल कितना होता है, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, दस डिग्री से पंद्रह degree. Next question, how many kgs weight of thermite is required against one KG wax. एक किलोग्राम मोम के मुकाबले कितने किलोग्राम वजन वाले थर्मिट की आवश्यकता होती है, जो क्वेश्चन में पूछा है। तो इसके लिए पहला ऑप्शन है दस केजी से पंद्रह केजी, दूसरा ऑप्शन है ग्यारह केजी से पंद्रह केजी, तीसरा ऑप्शन है बारह केजी से चौदह केजी और चौथा ऑप्शन है बारह केजी से सोलह केजी। तो जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि एक किलोग्राम मोम के मुकाबले कितने किलोग्राम वजन वाले थर्मिट की आवश्यकता होती है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी 12 केजी से 14 KG. Next question, which is adjusted in electron beam welding to eliminated the defect of porosity. Porosity के दोष को दूर करने के लिए इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग में किसका समायोजन किया जाता है? तो इसके लिए पहला ऑप्शन है स्पॉट साइज, दूसरा डिफ्लेक्शन, तीसरा वेल्ड पेनेट्रेशन और चौथा ऑप्शन है फोकल पोजीशन मतलब फोकस करंट। जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि पोरासिटी के दोष को दूर करने के लिए इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग में किसका समायोजन किया जाता है, तो इसका आंसर है option number B deflection. Next question, what is the lamination limitation what is the limitation for the समर्क आर्क वेल्डिंग प्रोसेस. समर्क आर्क वेल्डिंग प्रक्रिया की सीमा क्या है, जो क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इसके लिए पहला ऑप्शन है लिमिटेड टू वर्टिकल पोजीशन मतलब वर्टिकल स्थिति तक सीमित। दूसरा ऑप्शन है limited to non porous non ferrous metal मतलब अलौह धातुओं तक सीमित। तीसरा ऑप्शन है लिमिटेड टू ओवर हेड पोजीशन मतलब ओवरहेड पोजीशन तक सीमित रहता है। या फिर चौथा ऑप्शन है limited to flat and horizontal fillet weld मतलब फिलेट और हॉरिजॉन्टल फिलेट वेल्ड तक सीमित रहता है, फ्लैट और हॉरिजॉन्टल फिलेट वेल्ड तक सीमित रहता है। तो जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि समर्क आर्क वेल्डिंग प्रक्रिया की लिमिटेशन क्या होती है, तो इसका आंसर है option number D limited to flat and horizontal fillet weld मतलब फ्लैट और हॉरिजॉन्टल फिलेट वेल्ड तक सीमित रहता है। Next question, which combination of shielded gas in gas in the gas metal arc welding process produce good arc stability for carbon steel. जो क्वेश्चन में पूछा गया है कि gas metal arc welding process में शील्ड गैस का कौन सा एडजस्ट एडजस्ट कार्बन स्टील के लिए अच्छी आर्क स्थिरता पैदा करता है, तो इसके लिए पहला ऑप्शन है आर्गन प्लस ट्वेंटी परसेंट, दूसरा ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड, तीसरा ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड प्योर आर्गन और चौथा ऑप्शन है आर्गन प्लस पाँच परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड। तो जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि gas metal arc welding process में शील्ड गैस का कौन सा संयोजन कार्बन स्टील के लिए अच्छी आर्क स्थिरता पैदा करता है, तो इसका जो सही आंसर है option number D argon plus पाँच percent carbon dioxide. Next question, how is the filler wire feed feed in the gas metal arc welding process. जो क्वेश्चन में पूछा गया है कि gas metal arc welding process में फिलर वायर को कैसे फीड दिया जाता है, तो इसके लिए पहला ऑप्शन है मैनुअली, दूसरा नो फीडिंग मतलब कोई फीड नहीं दिया जाता है, तीसरा ऑटोमेटिकली और चौथा ऑप्शन है सेमी ऑटोमेटिक। तो जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि gas metal arc welding process में फिलर वायर को कैसे फीड दिया जाता है, तो इसका आंसर है option number C automatically. Next question, which types of electrode are used in MAG and CO2 welding, मतलब मिग वेल्डिंग और CO2 welding में किस प्रकार के इलेक्ट्रोड का उपयोग किया जाता है। तो इसके लिए पहला ऑप्शन है फ्लक्स कोटेड इलेक्ट्रोड, दूसरा ऑप्शन है बार वायर इलेक्ट्रोड, तीसरा ऑप्शन है फ्लक्स कोटेड फ्लक्स कोर इलेक्ट्रोड और चौथा ऑप्शन है टंगस्टन इलेक्ट्रोड। तो जो क्वेश्चन है पूछा गया कि मिग वेल्डिंग और CO2 welding में किस प्रकार के इलेक्ट्रोड का उपयोग किया जाता है, तो इसका आंसर है option number B bare wire electrode. Next question, bare wire electrode मतलब होता है नो कोटेड, जिसके ऊपर कोई कोटेड नहीं होता है, जो इलेक्ट्रोड के ऊपर कोटेड नहीं होता है उसे बोला जाता है bare wire electrode. Next question, what is the range of electrode for MIG और CO2 welding. जो क्वेश्चन है पूछा गया कि मिग और CO2 welding के लिए इलेक्ट्रोड की सीमा क्या है, तो इसके लिए पहला ऑप्शन है 0.8 से 1.6 मिलीमीटर, दूसरा ऑप्शन है 0.7 से 1.3 मिलीमीटर, तीसरा ऑप्शन है 0.6 से 0.9 मिलीमीटर और चौथा ऑप्शन है 0.5 से 0.7 मिलीमीटर। तो जो क्वेश्चन है पूछा गया कि MAG और CO2 welding के लिए इलेक्ट्रोड की सीमा क्या होती है, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए 0.8 से 1.6 millimetre. Next question, what types of operation in generally used in gas metal arc welding. Gas metal arc welding में सामान्यतः किस प्रकार का ऑपरेशन प्रयोग किया जाता है, तो इसके लिए पहला ऑप्शन है ऑटोमेटिक, दूसरा सेमी ऑटोमेटिक, तीसरा फुल्ली ऑटोमेटिक और चौथा ऑप्शन है मैनुअल मेथड। तो जो क्वेश्चन है पूछा गया था कि गैस मेटल आर्क वेल्डिंग में सामान्य किस प्रकार का ऑपरेशन प्रयोग किया जाता है, तो इसके लिए पहला उसका जो सही आंसर है option number A automatic. Next question, which heat treatment of steel increase hardness but decrease strength and ductility. जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि स्टील का कौन सा ताप हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस जो स्टील को कठोरता कठोरता को बढ़ाता है और डक्टिलिटी को कम कर देता है, तो इसके लिए पहला ऑप्शन है एनलिंग, दूसरा हार्डनिंग, तीसरा नॉर्मलाइजिंग और चौथा ऑप्शन है केस हार्डनिंग। तो जो क्वेश्चन है पूछा गया था कि स्टील का कौन सा हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस है जिसमें हार्डनेस को बढ़ाता है और डक्टिलिटी को कम करता है, तो इसका आंसर है option number B hardening. Next question, which heat treatment process produce only outer surface of job hardened to some depth. मतलब जो क्वेश्चन में पूछा गया है कि कौन सी हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस है जिसमें जॉब की केवल बाहरी सतह को कुछ गहराई तक हार्डनेस बनाती है, तो इसके लिए पहला ऑप्शन है एनलिंग, दूसरा हार्डनिंग, तीसरा नॉर्मलाइजिंग और चौथा ऑप्शन है केस हार्डनिंग। तो जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि कौन सा हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस है जिसमें जॉब की केवल बाहरी सतह को ही कुछ गहराई तक कठोर बनाता है, तो इसका आंसर है option number D case hardening. Next question, Which heat treatment process is employed to remove brittleness in a chisel? Chisel की ब्रिटलनेस को दूर करने के लिए कौन सी हीट ट्रीटमेंट प्रक्रिया अपनाई जाती है? तो इसके लिए पहला ऑप्शन है एनलिंग, दूसरा ऑप्शन है हार्डनिंग, तीसरा ऑप्शन है टेम्परिंग और चौथा ऑप्शन है नॉर्मलाइजिंग। तो जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि चीजल की ब्रिटलनेस को दूर करने के लिए कौन सी हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस का उपयोग किया जाता है, तो इसका आंसर है option number C tempering. Next question, what is the main purpose of normalising steel? Steel को नॉर्मलाइजिंग करने का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसके लिए पहला ऑप्शन है टू कंट्रोल हार्डनेस, मतलब हार्डनेस को नियंत्रित करने के लिए। दूसरा ऑप्शन है टू प्रिवेंट क्रैकिंग, मतलब क्रैकिंग को, क्रैक को रोकने के लिए। तीसरा ऑप्शन है to make welding operation easier, मतलब वेल्डिंग कार्य को आसान बनाने के लिए। या फिर चौथा ऑप्शन है to produce fine grain of uniform structure, मतलब एक समान स्ट्रक्चर का फाइन ग्रेन पैदा करने के लिए। तो क्वेश्चन में पूछा गया था कि स्टील को नॉर्मलाइजिंग करने का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, तो इसका आंसर है option number D to produce fine grain of uniform structure, मतलब एक समान संरचना का फाइन ग्रेन पैदा करने के लिए। Next next question, which heat treatment process if material is softened and suitable for machining? यदि मटेरियल नरम हो गई है और मशीनिंग के लिए उपयुक्त है तो कौन सा हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस अपनाया जाता है? तो इसके लिए पहला ऑप्शन है एनलिंग, दूसरा टेम्परिंग, तीसरा नॉर्मलाइजिंग और चौथा ऑप्शन है केस हार्डनिंग। तो जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि यदि मटेरियल सॉफ्ट है और मशीनिंग करने के लिए उपयुक्त है तो हीट ट्रीटमेंट का कौन सा प्रोसेस अपनाया जाता है, तो इसका आंसर है option number A annealing. Next question, what is the name of the heat treatment process where the steel is reheated to a suitable temperature below the critical point to improve the toughness and ductility? जो क्वेश्चन में पूछा गया है कि ऊष्मा उपचार मतलब हीट ट्रीटमेंट का कौन सा प्रोसेस है जिसमें टफनेस और डक्टिलिटी में सुधार के लिए स्टील को महत्वपूर्ण बिंदु मतलब कुछ सुटेबल पॉइंट तक टेम्परेचर में क्रिटिकल पॉइंट में गर्म किया जाता है जिससे तापमान पर दोबारा गर्म किया जा, जा सकता है। तो जो क्वेश्चन में पूछा गया था तो इसके लिए पहला ऑप्शन है एनलिंग, दूसरा हार्डनिंग, तीसरा टेम्परिंग और चौथा ऑप्शन है नॉर्मलाइजिंग। तो जो क्वेश्चन में पूछा गया था कि हीट ट्रीटमेंट का वह कौन सा प्रोसेस है जहां टफनेस और डक्टिलिटी में सुधार के लिए स्टील को महत्वपूर्ण बिंदु से नीचे उपयुक्त तापमान पर दोबारा गर्म किया जाता है, तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी टेम्परिंग। इस तरह से आज के क्लास में हमने आपको इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन सॉल्व करके दिया है और इसी तरह के रेगुलर क्लास के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलते रहे। और जो भी क्वेश्चन हम सॉल्व किया है इसके पीडीएफ की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर मेरे जो वेबसाइट है W W dot E learn I T I dot in, इसमें जाकर भी आप डायरेक्टली पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें।